असलाम लेकूम, वेलकम टू लाइवली कुकिंग आज हम बनाएंगे बीफ कोफटा करी इसके लिए हमें प्यास चाहिए प्यास हम दो अदद मीडियम साइस की लेंगे और इसे हम चौपर में डालेंगे लहसन के जवे हम लेंगे तीन से चार अदद इसे भी हम चौपर में डालेंगे जिंजर, यह निगे अद्रक हमें चाहिए एक इंच का टुकड़ा इसे भी हम स्लाइस में कट करके इसी में शामिल कर देंगे हरी मिर्चे हमें चाहिए दो से तीन अदद इसे भी हम इस तरह मोटा मोटा काट के इसमें डाल लेंगे हरा धनिया हमें चाहिए ये टूटू 3 टेबल स्पून भार के ये भी हम इसी में शामिल कर लेंगे और इसे हम अच्छे से चाप कर लेंगे अगर आपके पास चापर नहीं है तो आप हरा धनिया और हरी मिर्चे को हरी मिर्चो को आप बारीक काट ले छुरी की मदद से और जो प्याज अध्रक और लेसन है तो इसे आप कदूकर्ष की मदद से कदूकर्श कर ले मकसद इसे सिर्फ बारीक करना है यह आप देख सकती है कि अच्छे से बारीक हो गया है अब हम इसमें कीमा एट करेंगे, मैं यहाँ पे 500 ग्राम्स बीफ का कीमा यूज़ कर रही हूँ और मैं यह बात बताती जाओं कि आप फ्रेश कीमा यूज़ करें जो कि होममेट हो और अगर आप बाजार से भी लाए तो ताजा बनाया हुआ आप खरीदें ताजा बना हुआ आप इसमें adding यूज़ करें इसमें हम 300 सिपोन भर के बुने हुए चंणों का पावर्डर डालेंगे वन टेबल स्पून हम इसमें भुना हुआ और कुटा हुआ धनिया डालेंगे वन एड़ टी स्पून हम इसमें भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा एड़ करेंगे गरा मसाला ये भी ताजा ग्राइंड किया हुआ है ये हम इसमें डालेंगे टू टी स्पून सोर्ख मर्च का पाउडर हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून अगर आपको कब मर्च मर्च से पसंद हो तो आप हरी मर्च और सोर्ख मर्च अपनी टेस्ट के इसाफ से एड़र्ज़क कर सकती है घी हम üst ने एड़ करेंगी 1 टेबल स्पून भपर एक अदत हम इसमें अंडा एड़ करेंगे, अब हम इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे, फिर से हमने इसे इसी तरह चॉप कर लेना है, अगर आपके पास चॉपर नहीं है, तो बारी कीमा आप लें, जो के दो बार मशीन से निकला हुआ हो, और इसी तरह सारी चीजे इसमें श इसी तरह का मिक्सर बना लें अच्छे से से गून लें तो यह मिक्सर आपका बन जाएगा यह मिक्सर हमारा त्यार है अगर बहुत ज्यादा नारम हो रहा हो मिक्सर तो आप इसे 15-20 मिनिट के लिए फ्रिज में रख दें और इसके बाद आप इसके कोफते बना सकती हैं यह इ करके हम मीडियम साइस के कोफते बना लेंगे सारे कोफते इसी तरह बिना क्रेक्स के दबा दबा कर हमने बना लेने हैं और इससे हमने फ्रिज में रख लेना है अब हम इसके लिए करी बनाएंगे करी बनाने के लिए हम एक पॉट लेंगे और इसमें हम तकरीबन आधा कप आलेंगे, तीन से चार हम हरी लाइचे इसमें तोड़ के डालेंगे, हलका सा फ्राय करेंगे, और इसके बाद हम इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ करेंगे, एक टेबल स्पून भरके हमने इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ कर लेना है, अच्छे से हमने इ अब हम इसमें टोमेटो प्यूरी एड़ करेंगे तीन अदद मीडियम साइज के टमाटर मैंने लिए जिसे मैंने ब्लेंड कर लिया है बिना पानी के इसमें हम नमक एड़ करेंगे 1 टी स्पून टेस्ट के साफ से आप एड़स्ट कर लें सुख मिर्च का पाउडर इसमें हम डालेंगे 2 टी स्पून या पर टेस्ट के साफ से यह भी आप एड़स्ट कर लें हल्दी पाउडर हम इसमें डालेंगे 1 टी स्पून धन्या पाउडर हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून जीरा पाउडर हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून अब हम इसे अच्छे से भूनेंगे साथ ही मैं इसमें यहां पर वन टी स्पून भरके देगी लाल मिर्च या फिर कश्मीरी मिर्चे तो वह मैं इसमें वन टी स्पून एड़ करूंगी इसे बहुत ही अच्छा सा कलर आता है ग्रेवी का अच्छे से हम इसे फ्राइ करेंगे इसे हमने फ्राइ करने के लिए छोड़ देना है जब तक मसाला अच्छे से भून जाए और जो टमाटर है जो हमने इसमें टमाटर प्यूरी एड़ की है तो इसका पानी अच्छे से खुश्क होना चाहिए और इसका अलग हो जाना चाहिए अब हम एक ब्लेंडर लेंगे ब इसमें हम ब्राउन कीवी प्याज एड़ करेंगे एक अदत लाग साइस प्याज मेंने ब्राउन कर ली है बहुत जादा ब्राउन नहीं करना अगर बहुत जादा ब्राउन करेंगे तो ग्रीवी अच्छी नहीं बनेगी इसका हम पेस्ट बना लेंगे यह अब देख सकती है ब्राउन प्यास का वो हम इसमें एड़ करेंगे सारा और अच्छे से हमने इसे भून लेना है अब हमने मसाले को तक्रीबन आच से दस मिनट के लिए भूनना है पहले के तीन से चार मिनट हमने इसे ऐसे ही भूनना है और इसके बाद ढख के हमने इसे रख लेना है अब हम इसे ढग कर रखेंगे और इसके बाद हम इसे फिर से भूनते जाएंगे 8 से 10 मिनट लगते हैं मसाला भूनने में अगर नीचे लग रहा हो ताप इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकती है लेकिन यह है कि जितना अच्छा आप मसाला भूनेंगी तो उतने ही अच्छे इसकी ग्रेवी बनेगी करी बहुत ही जबरदस बनेगी नमक हम इसमें एड़्जेस्ट कर सकते हैं अपने टेस्ट के साब से इस स्टेज़ पर मैं इसमें थोड़ा सा भूना हुआ और कुटा हुआ जीरा मजीद एड़ करें हूँ हाफ टीस्पून मैं यहाँ पर इसमें भूना हुआ और कुटा हुआ जीरा एड़ करूंगी और अच्छे से भून लूँगी याद रखें कि इससे पहले जो मैंने जीरा पाउडर डाला था वो सिंपल जीरा पाउडर था वो मैंने भूना हुआ नहीं था इस टेश पर जब मैं डालूँगी तो वो मैंने भूना हुआ है और इसका पाउडर मैंने बना कर इसमें एड़ कर लिया है अब हम फिर से कौफते निकाल कर इसमें एड़ करेंगे मसाला हमारा अच्छे से त्यार हो गया है ओल इसका अलग हो गया है कौफते हम इसमें रखेंगे और इसके बाद कौफतों को हमने बिलकुल इसमें चमच नहीं चलाना कपड़े की मदद से हमने देच की या जिसमें भी आप इसे पका रही हो याद रखें कि एक तो खुले मूँ वाली देच की कढ़ाई कुछ भी हो आप खुले मूँ वाली ले और इस तरह करके पकड़ के आप इसको ऐसे हिलाएं इस तरह करके कि अपने हिला लेना है और आंज हल्की करके ढखक कर हमने इसे 5-6WAN पहले 5-6 Kingdom हमने इसे एसे ही ढखकर हल्की आंज पर कुक कर लेना है 5-6 म मिनट हो चुके है अब हम इसमें उबलता हुआ पानी अड़ एट करेंगे एक गलास में यहां पेस में उबलता होआ पानी अड़ करी ठीज हो दोग कर दोगा जोगार में तो यह 10 मिन दोग कर दोड़ी है आपको जितनी पचंद हो आप यह रख सकते हैं आखिर में हम इसके उपर हाफ टी स्पून गरम मसाला एड़ करेंगे भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा मैं यहां पे इसमें थोड़ा सा फिर से एड़ करी हूँ वन बाइ फोर टी स्पून यह आपके टेस्ट पर डिपेंड है अगर आपको बहुत ज्यादा नहीं पसं कौफटी है आप मत डालें इसमें हम फैने ग्रीक लीव्स यानिके मेथी डालेंगे खुशक मेथी जिसे कहते हैं कसूरी मेथी वह हम इसमें वन टी स्पून डालेंगे और इसको बिलकुल हलकी आँच पर पांच मिट के लिए दम पर रखके छोड़ देंगे और यह हमारी क कीजिए और अगर आपको कोई भी क्वेस्टन करना हो तो आप मुझ से कमेंट बॉक्स में पूछ सकती हैं अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थेंक यू फॉर वाचिए